आप और मैं हूँ आपके साथ मिनाफशी रज़त जब भी कोई इंसान मुझरिम साबित होता है तो उसे जुर्म की सजा कारने के लिए जेल में रखा जाता है जेल एक ऐसी जगए जहां उन लोगों को रखा जाता है जिन्होंने कोई अपराद किया हो आज हम आपको दुनिया की कुछ ऐसी जेलों के बारे में बताने जा रहे हैं जिनके बारे में सुनकर आप भी चौक चाहेंगे फिलिपीन्स फिलिपीन्स की ये जेल किसी डिसको से कम नहीं है इसका नाम है सेबू जेल इस जेल का माहौल ही ऐसा है कि यहाँ कैदी कभी बोर नहीं होते उनके लिए यहाँ संगीत की विवस्था की गई है जिससे वो अपना पूरा मनुरंजन करते हैं यहाँ के कैदियों के एक डांसिंग वीडियो को अमेरिका की मशूर टाइम पत्रिका ने अपनी वाइरल वीडियोज की सूची में पांचवे नंबर पर रखा था दरसल फिलिपीन्स प्रश्वासन और यहाँ के लोगों का मानना है कि संगीत और नुरत्य दोनों ही एक डवाई की तरह काम करते हैं जो पुरानी जिन्दगी के गमों से छुटकारा दिला सकते हैं और एक नई जिन्दगी की शुरुवात करा सकते हैं वहीं आस्ट्रिया की ये जेल किसी फाइव स्टार होटेल से कम नहीं है पूरी तरह से काच से ढकी हुई इस जेल का नाम है जस्टिस सेंटर लियो बेन यहाँ जिम से लेकर स्पोर्स सेंटर और कैदियों के लिए निजी आलिशान कमरे बनाए गए हैं जिसमें टीवी से ल अजीवो गरीब वज़े से दुनिया भर में जानी जाती है आमतोर पर अन जेलों में कैदियों को किसी भी सेल में डाल दिया जाता है लेकिन यहाँ पर कैदियों को अपने लिए सेल खरीदना पड़ता है ताकि वो उसमें रह सके यहां पंदरा सो के करीब कैदी रहते हैं इस जेल का माहौल शेहर की गलियों जैसा लगता है जहां बाजाल लगे रहते हैं फूड स्टॉल लगे होते हैं यहां कैदी अपनी सजा इसी तरह काटते हैं वहीं इंग्लेंड और फ्रांस के बीच एक छोटा सा दूइप है गुवेनसी जहां दुनिया की सबसे छोटी ज इसे सार्क जेल के नाम से भी जाना जाता है 1856 में बने इस जेल में सिर्फ दो ही कैदी रह सकते हैं आज भी इसमें कैदियों को रात भर की कैद की सजा दी जाती है हालकि अगर कैदी जादा उतपाद मचाते हैं तो फिर उन्हें यहां से निकाल कर दूसरी बड़ी जेलों म में भेज दिया जाता है यह जेल परिटकों के बीच काफी मशूर है यहां बड़ी संख्या में लोग घूमने के लिए और इस जेल को देखने के लिए आते हैं स्पेन की अरंजुए जेल अपने आप में अनोखी जेल है क्योंकि यहां कैदियों को अपने परिवार के साथ रहने की छूट है सेलों के अंदर चोटे बच्चों के लिए दिवारों पर काटून बनाए गए हैं साथ ही इनके लिए यहां स्कूल और प्लेग्राउंड की विवस्ता है दरसल इसके पीछे की वज़र यह है कि बच्ची अपने माता-पिता के साथ रह सके और माता-पिता के लिए देखते रहिए देश ओनलाइन